हेलो बच्चों, आज आठवी कक्षा के वसंद पार्टे बुस्तक से लिया गया बसकी यात्रा नामक अध्याय का वाचन करने वाली हूँ, आप भी साथ में ही पढ़िएगा, ओके, लेट्स टार्ट बसकी यात्रा, हम पांच मित्रों ने तै किया कि शाम चार बजे की बस से चलें, परना से इसी कमपणी की बस सतना के लिए घंटे भरबाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है सुबग घर पहुंच जाएंगे, हम मेंसे दो को सुबग काम पर हाजिर होना था, इसी लिए वापसी का यही रास्ता अपनाना जरूरी था लोगों ने सला दी कि समझदाराद में इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते क्या रास्ते में डाको मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है बस को देखा तो स्रद्धा उमड पड़ी, खूब वयो व्रुद्ध थी, सुद्योम के अनभों के निशान लिये हुए थी लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाते कि व्रुद्ध वस्ता में इसे कष्ट होगा यह बस पूजा के योग यती, उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? बस कमपनी के एक हिस्दार भी उसी बस से जा रहे थे हमने उनसे पूछा, यह बस चलती भी है वो बोले, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी हमने कहा, वही तो हम देखना चाते हैं, अपने आप चलती है यह हाँ जी, और कैसे चलेगी? गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है हम आगा पीछा करने लगे डाक्टर मित्र ने कहा, डरो मत चलो बस अनुभवी है, नई नवेली बसों से ज्यादा विश्यस नहीं है हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी हम बैट गए, जो छोड़ने आये थे वे इस तरह देख रहे थे, जैसे अंतिम विदा दे रहे हैं उनकी आँखें कह रही थी, आना जाना तो लगा ही रहता है आया है, सो जाएगा, राजा रंग फकीर आदमी को कूच करने के लिए एक निमित चाहिए इंजन सच मुच स्टार्ट हो गया ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे, उनसे हमें बचना था हम फारन खिड़की से दूर सरक गए इंजन चल रहा था, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है बस सच मुचल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविने अवज्ञा आंदोलनं के वक्त अवश्य जवान रही होगी उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी, हर हिस्सा दूसरे से असहयोग कर रहा था पूरी बस सविने अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था कभी लगता सीट बॉडी को छोड़ कर आगे निकल गई है कभी लगता कि सीट को छोड़ कर बॉडी आगे भागी जा रही है आठ दस मील चलने पर सारे भेदबाव मिट गए यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है एक आएक बस रुग गई मालुम हुआ कि पेट्रॉल की टंकी में छेद हो गया है ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रॉल निकाल कर उसे बगल में रखा और नली डाल कर इंजन में भेजने लगा अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कमपनी के हिस्सेदार इंजन को निकाल कर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रॉल पिलाएंगे जैसे मा बच्चे के मूँव में दूद की शीशी लगाती है बस की रफ़तार अब पंदर बीस मील हो गई थी मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था ब्रेक फेल हो सकता है, स्टेरिंग तूट सकता है प्रगती के दृष्य बहुत लुभावने थे दोनों तरफ हरे भरे पेट थे, जिन पर पक्षी बैठे थे मैं हर पेट को अपना दुश्मन समझ रहा था जो भी पेट आता, डर लगता कि इससे बस टकराएगी वह निकल जाता तो दूसरे पेट का इंतजार करता जील दिखती तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी एका एक फिर बस रुके ड्राइवर ने तर तर की तरकीबें की पर वह चली नहीं सवी नहीं अवज्ञा अंदोलन शुरू हो गया था कमपनी के हिस्सेदार कह रहे थे बस तो फस क्लास है जी यह तो इतफाक की बात है शीन चांदनी में व्रक्षों की चाया के नीचे वह बस बड़ी दहनी ये लग रही थी लगता जैसे कोई वृद्धा ठक कर बैड़ गई हो हमें गलानी हो रही थी कि बेचारी पर लद कर हम चले आ रहे हैं अगर इसका प्रणांत हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंतियश्टी करने पड़ेगी हिस्सेदार सहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा बस आगे चली उसकी चाल और कम हो गई थी धीरे धीरे वृद्धा की आंखों की जोती जाने लगी चांदनी में रास्ता टोटोल कर वह रिंग रही थी आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वो एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती निकल जाओ बेटी अपनी तो वो उम्र ही नहीं रही एक पुलिया के उपर पहुंचे ही थे की एक टायर फिस कर गे बैठ गया वो बहुत जोर से हिल कर थम गई अगर स्पीड में होती तो उचल कर नाले में गिर जाती मैंने उस कमपनी के हिसेदार की तरफ पहली बार स्रद्धा बाव से देखा वो टायरों की हालत जानते हैं फिर भी जान हतेली पर लेकर इसी बसे सफर कर रहे हैं उचसर्ग की ऐसी भावना दुरलब है सोचा इस आदमे के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सोब मर जाते तो देवता बाहें पसारे उसका इंतजार करते कहते वो महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्रान दे दिये मर गया पर टायर नहीं बदला दूसरा की साथ टायर लगा कर बस फिर चली अब हमने वक्त पर पंना पहुंचने की उमिद्चोर दी थी पंना कभी भी पहुंचने की उमिद्चोर दी थी लगता था जिंदगी इसी बस में गुजारनी है और इस सीधे उस लोग को प्रयान कर जाना है इस प्रत्वी पर उसकी कोई मन्जिल नहीं है हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गया हम बड़े इत्मिनान से घर की तरह बैठ गए चिन्ता जाती रही हसी मज़क चालू हो गया बसकी यात्रा नामक अध्याय हरिशंकर परसाई जी से लिखा गया है वे इस लेक के द्वारा अपने व्यक्तिगद अनुभो का बखान करते हैं जो की है बसकी यात्रा एक बार लेकक अपने चार मित्रों के साथ बस से जबलपुर जाने वाली ट्रेन पकड़ने के लिए अपनी यात्रा बस से शुरू करने का फैसला लेते हैं परन्तु कुछ लोग उसे इस बस सफर न करने की सला देते हैं उनकी सला न मानते हुए वे उसी बस से जाते हैं किन्तु बसकी हालत देकर लेकक हंसी में कहते हैं कि बस पुजा के योग्य है नाजुक हालत देखकर लेकक की आंखों में बस के प्रतिस रधा के भाव आ जाते हैं इंजन के स्टार्ट होते ही ऐसा लगता है कि पूरी बस ही इंजन हो सीट पर बैठ कर वो सोचते हैं कि वो सीट पर बैठे हैं या सीट उस पर बस को देखकर वो कहते हैं कि ये बस जरूर गांदी जी के असहयोग आंदोलन के समय की हैं क्यूंकि बस के सारे पुर्जे एक दूसरे को असहयोग कर रहे थे और कुछ समय की यात्रा के बाद बस रुग जाती है और पता चला कि पेट्रॉल की टंकी में छेद हो गया है और ऐसी दशा देखकर वो सोचने लगे नजने कब ब्रेक फिल हो जाए या स्टेरिंग तूट जाए आगे पेड़ और जील को देखकर सोचते हैं कि नजने कब टकरा जाए या गोता लगा ले अचानक बस फिर रुग जाती है आत्मगलानी से मन भर उड़ता है और विचार आता है कि क्यों इस वृद्धा पर सवार हो गए इंजन ठीक हो जाने पर बस फिर चल पड़ती है किन्तु इस बार और धीरे चलती है आगे पुलिया पर पहुंचते ही टायर पंचर हो जाता है अब तो सब यात्री समय पर पहुंचने की उम्मी छोड़ ही देते हैं तथा चिंता मुक्त होने के लिए हंसी मजा करने लगते हैं अंत में लेकक डर का त्याक कर आनन्द उठाने का प्रयास करते हैं तथा स्वयम को उस बस का एक हिस्सा स्वीकार कर सारे भईमन से निकाल देते हैं हरिशंकर परसाई जी से लिखा गया यह पाट बस की यात्रा एक व्यंग्यात्मक यात्रा व्रतान्थ है जिसमें लेकक ने उन प्राइवेट बस कमपनियों पर व्यंग्य किया है जो ज्यादा मुनाफे के लिए यात्रियों की जान माल के साथ खिलवाड करते हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और बेल आइकन दबाएगा अभी आगली वीडियो में मिलते हैं तैंक यू